हेलो दोस्तों, ऑनलाइन फार्म में आपका स्वागत है। Rajendra Prasad central agriculture university lower divisional clerk और जूनियर अकाउंट क्लर्क का एग्जाम 7 अगस्त और 8 अगस्त को समाप्त हो चुका है। ठीक है दोस्तों, अब बात करेंगे कि इसमें कट ऑफ क्या रहेगा और प्रूफ सहित बात करेंगे दोस्तों, और रिजल्ट कब तक आ जाएगा। और साथ में दोस्तों बात करने वाले हैं कि क्या एग्जाम में बारिश हो रहा था तो बारिश होने से कट ऑफ पर क्या-क्या प्रभाव पड़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा ताकि rpcau से संबंधित पल पल की अपडेट आपको मिलती रहे। बात करेंगे कि rpcau का जो पिछला एग्जाम यानी स्केल सपोर्टिंग स्टाफ का जो एग्जाम हुआ था उसमें कट ऑफ क्या रहा था और उसके बाद जो है उसमें किस तरह से कट ऑफ आया हुआ था। और उसके बाद आप बात करेंगे कि अगला जो है आपका जो LDC और JAC का आया है उसमें कट ऑफ क्या रहने वाला है। तो देखिए दोस्तों, सोलह तीन दो हज़ार इक्कीस को हम लोगों ने rpcau को SSS का कट ऑफ के लिए rti किया था, ठीक है, और rti का जवाब आया। तो देखिए दोस्तों, rti के जवाब में हम लोगों ने जो मांगा था, so my OMR answer key, what is the cut off marks in skill supporting staff and what the number is coming after my assessment, ये तीनों चीज़ हम लोगों ने मांग किया था। ठीक है दोस्तों, तो उन लोगों ने जो है photocopy OMR answer की सब कुछ दिया हुआ था। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर जो कट ऑफ था, जनरल का कट ऑफ एक सौ चौरानवे पॉइंट जीरो पाँच गया हुआ था। ठीक है, जबकि इसके बाद आपका आ, एक और एग्जाम था स्किल का। ठीक है, तो उसके पहले आपका जो है एक सौ चौरानवे पॉइंट जीरो पाँच गया था जनरल का। ओबीसी की बात करें तो एक सौ नवासी नंबर गया हुआ था। ठीक है, ओबीसी का। एससी की बात करें दोस्तों तो एससी, एससी का एक सौ सतहत्तर पॉइंट तीस गया हुआ था। ठीक है, इसी तरह बात करें एसटी का, तो एसटी का है एक सौ पचहत्तर पॉइंट, एक सौ पचहत्तर पॉइंट तीस। और ईडब्ल्यूएस की बात करें दोस्तों तो ईडब्ल्यूएस का एक सौ छिहत्तर पॉइंट छः कट ऑफ गया हुआ था एसएसएस यानी स्किल सपोर्टिंग स्टाफ के एग्जाम में। ठीक है दोस्तों, अब बात करेंगे कि LDC और JAC का कट ऑफ क्या रहने वाला है। तो चलो दोस्तों ये चीज़ दिखाते हैं आपका mode of criteria of final selection. सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि फाइनल सिलेक्शन किस तरह लिया जाएगा इसके बारे में। ठीक है, कितना गुना आपका सेलेक्ट किया जाएगा, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों आपका जो सिलेबस आया हुआ था उस सिलेबस का पेज नंबर थ्री में आप देखिएगा तो वहां पर सात नंबर में दिया हुआ था मोड या क्राइटेरिया ऑफ फाइनल सिलेक्शन। तो देखिए दोस्तों मैंने इसको जो है हिंदी में कर रखा है, इन सारी चीज़ों को मैंने हिंदी में कर रखा है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है अंतिम चयन का तरीका या मानदंड, ठीक है दोस्तों, अंतिम चयन किस तरह किया जाएगा देखिएगा ध्यान से दोस्तों। अंतिम चयन ऊपर दिए गए कार्यक्रम के अनुसार आयोजित होने वाली लिखित परीक्षा में प्रदर्शन के आधार पर किया जाएगा और आगे आहरक परीक्षा यानी जूनियर अकाउंट क्लर्क के पद के लिए। कहने का अर्थ ये हुआ दोस्तों कि आपका जो रिटेन एग्जाम होगा उसके प्रदर्शन के आधार पर आपका जो है सिलेक्शन लिया जाएगा। आगे देखिए यहाँ पर जूनियर अकाउंट क्लर्क के पद के लिए कंप्यूटर प्रवीणता परीक्षा यानी कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट यानी सीपीटी होगा, ठीक है दोस्तों, यानी जेएससी के लिए आपका सीपीटी होगा। अब बात करेंगे लोअर डिविजनल क्लर्क यानी एलडीसी, लोअर डिविजनल क्लर्क पद के लिए स्किल टेस्ट के आधार पर किया जाएगा। हिंदी या अंग्रेजी में टाइपिंग की गति 30 शब्द प्रति मिनट होगी, यानी कहने का मतलब एलडीसी के लिए आपका स्किल टेस्ट लिया जाएगा, टाइपिंग टेस्ट, ठीक है दोस्तों, जो हिंदी या अंग्रेजी में होगा, ठीक है दोस्तों। आगे देखिएगा, हिंदी या अंग्रेजी किसी एक में आपका टाइपिंग की गति क्या होगी, 30 शब्द प्रति मिनट होना चाहिए, ठीक है। अब आगे देखिए, ध्यान देना है कि लिखित परीक्षा का परिणाम केवल विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर दिया जाएगा और लिखित परीक्षा में योग्यता के आधार पर एक अनुपात तीन में शीर्ष उम्मीदवारों को आहरक परीक्षा या कौशल परीक्षा में बैठने के लिए बुलाया जा, जाएगा, ठीक है। यानी कह सकते हैं कि आपका तीन गुना चयन होगा, जितना सीट है उसके तीन गुना चयन होगा, जो सबसे अधिक नंबर लाए होंगे उनका पहले चयन किया जाएगा। यानी सीट हमने जो है एक वीडियो बनाया था आपका सिलेबस का, उसमें बताया था कि आपका जो है लगभग 30 और 30 दो बार 2020 और 2021 में 30-30 सीटें एलडीसी और जेएससी की हैं, तो कुल मिलाकर लगभग 60 सीटों पर आपका सिलेक्शन लिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बात करेंगे कटअप की। तो कटअप की बात करने से दोस्तों पहले बात कर लेते हैं कि एग्जाम में जो बारिश हुआ था या टेंट में एग्जाम होने से रिजल्ट पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो दोस्तों क्लियर कर दूं कि आपका जो है आ, एग्जाम हमेशा टेंट में होता है, यह पहली बार नहीं है, इस वजह से रिजल्ट पर कोई इससे खास प्रभाव नहीं दिखेगा, क्योंकि rpcau ने इसी के लिए पूरी तरह टेंट खरीद रखा है, उसके पास जगह की कमी है और टेंट इसीलिए खरीद रखा है कि आपका एग्जाम समय समय पर ले सके टेंट में, ठीक है। तो टेंट इसीलिए खरीदा गया है, तो आपका टेंट में होने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बारिश की जहां तक बात करें दोस्तों तो ऐसी हमेशा होते रहता है, इधर उधर थोड़ा बहुत हो जाता है, और टेंट में जब एग्जाम होता है तो लगता है कि हम लोग आ, किसी बार किसी बारात में आए हैं शादी के मंडप में, ठीक है, ऐसा लगता है वहाँ पर बैठकर खाना खाना है, ठीक है। तो उसमें जो है बातचीत होते रहता है, थोड़ा बहुत पूछताछ कर सकते हैं आप, पूछते भी हैं। तो एग्जाम में ऐसा हमेशा जो है rpcau के होता है, इसलिए इस एग्जाम में भी कटअप पर ज़्यादा कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अब बात करेंगे दोस्तों कटअप कितना होगा।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, इसमें दो बातें होंगी। पहले तो एलडीसी और जेएससी। एलडीसी का एग्जाम 7 अगस्त को था और एलडीसी का जो एग्जाम था उसमें मैथमेटिक्स काफ़ी हार्ड प्रश्न पूछे गए थे, तो इससे एलडीसी के कटअप पर प्रभाव पड़ेगा। दूसरी बात जेएससी की बात करें तो जेएससी में लगभग जो है ए, हिंदी, जीके जीएस और इसके बाद जो है करंट तो था ही नहीं, रीजनिंग तो था ही नहीं, ठीक है। और जो जेएससी का एग्जाम था उसमें मैथमेटिक्स की बात करें दोस्तों तो मैथमेटिक्स लगभग ठीक ठाक थे, यानी लगभग लगभग सभी मैथमेटिक्स बन जा रहे थे। तो इससे जो है ये दोनों बातों पर कटअप पर प्रभाव पड़ने वाला है। तो एक एक करके बात करेंगे, पहले एलडीसी का और फिर जेएससी का कटअप क्या रहेगा। तो देखिए दोस्तों, एलडीसी का कटअप जो हो रहेगा आपका, तो एलडीसी का कटअप आपका इसमें देखिएगा ध्यान से, एलडीसी का कटअप आपका जनरल का 150 से 155 के बीच रहेगा, ठीक है दोस्तों। जबकि यहीं पर जेएसी का कटअप आपका 180 से 85 के बीच जाने वाला है, ठीक है दोस्तों। 180 से 85 से कम कटअप आपका नहीं जा रहा है एलडीसी का। यदि आप इतना नंबर ला पा रहे हैं तो आप जो है अगला जो है टेस्ट का, स्किल टेस्ट का तैयारी करना शुरू कर सकते हैं, यदि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ठीक है। चलिए बात करेंगे ओबीसी का। तो ओबीसी में आपकी यदि बात करें दोस्तों तो ओबीसी का भी कटअप आपका यदि जनरल की, सॉरी जनरल ओबीसी में यदि आप एलडीसी का एग्जाम दिए हैं, एलडीसी का, तो एलडीसी में आपका 150 से लेकर 155 के बीच रहने वाला है, ठीक है दोस्तों। और इसके अलावा ओबीसी का, ओबीसी इसमें जो है ना 20 नंबर 30 नंबर का 140 इसको रखते हैं दोस्तों, 140 के करीब में एलडीसी कराने वाला है, 140 से 150 के बीच में, ठीक है। और इसके अलावा जेएसी का बात करें तो जेएसी का कटअप यहीं पर जो यहाँ पर लिखे हैं ओबीसी का 170, तो 170 से 75 के बीच में जेएसी का कटअप रहने वाला है, ठीक है। ये यहाँ पर जो भी है जेएसी का ही कटअप हमने लिख रखा है, ठीक है। चलिए अब एससी की बात करेंगे दोस्तों, तो एससी में एलडीसी का यदि कटअप की बात करें तो इससे 20 नंबर आप लोग कम, यानी 145 से 100 नहीं 135 कर लीजिए, क्योंकि इसमें जो थोड़ा सा हार्ड रहा है मैथमेटिक्स, ठीक है। तो 135 से 40 के बीच में एलडीसी के लिए रहेगा, जबकि आपका जे जेएसी के लिए इसमें एससी का एक सौ पैंसठ से कम कटअप नहीं जा रहा है, एक सौ पैंसठ से एक सौ सत्तर के बीच में रहेगा। तो यदि आप एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आपका नंबर 130-35 के बीच में है तो आप जो है एससी के लिए आप कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी यानी सीपीटी या टाइपिंग का तैयारी कर सकते हैं, यदि आप एलडीसी से हैं तब। जेएससी का यदि फॉर्म भरे थे आप तो एक सौ पैंसठ से 70 के बीच यदि नंबर आ रहा है तो आप जो है अपना अगला स्किल टेस्ट का तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे एसटी का। तो देखिए दोस्तों, एसटी का ज़्यादा इससे कम नहीं रहता है। यदि इसका 140 से 50 के बीच मानते हैं तो इसका भी 145, एक सौ तिरालीस, थोड़ा इसका कट ऑफ आगे पीछे होते रहता है क्योंकि एसटी का जो है आरक्षण थोड़ा कम होता है, ठीक है दोस्तों, एक परसेंट आरक्षण ही है। तो इसमें भी लगभग लगभग एससी से एक दो नंबर आगे पीछे रहेगा, यानी ये कह सकते हैं कि 142 से लेकर 145 इसका कट ऑफ एलडीसी के लिए हो सकता है और जेएससी के लिए तो एक से एक सौ पैंसठ यहाँ पर बता ही दिए हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बात करेंगे ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ। देखिए ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ जो है एसटी से थोड़ा सा अधिक और ओबीसी से थोड़ा सा कम होता है। तो यानी एसटी का जो है 100 यदि 42 मानते हैं तो इसको 144 मान सकते हैं। 144 से एक के बीच कट ऑफ रहेगा एलडीसी में, ठीक है, ईडब्ल्यूएस का, ठीक है दोस्तों। यदि आप ईडब्ल्यूएस का फॉर्म भरे हैं और 144 से एक के बीच आपका नंबर आ रहा है तो आप यदि ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में हैं तो आप सीपीटी या फिर कंप्यूटर टाइपिंग की तैयारी कर सकते हैं। और यदि आप जेएससी के लिए एग्जाम दिए हैं तो एक से लेकर 170 के आसपास आपका नंबर होना चाहिए सिलेक्शन के लिए, ठीक है, तब आप जो है स्किल टेस्ट का तैयारी करना शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था आपका कट ऑफ। एक बार और बता देता हूँ, यही आपका जो है ये जे ए सी का कट ऑफ है और इससे सभी को, इससे आपको 20 नंबर माइनस कर लेंगे तो एलडीसी का कट ऑफ बन जाएगा, ठीक है। एलडीसी का कट ऑफ लगभग इससे 20 नंबर कम जाएगा, क्योंकि दोस्तों देखिए जितना भी लोग बताए कि मैथमेटिक्स जो था एलडीसी के दिन काफ़ी हार्ड था, हार्ड ही नहीं काफ़ी हार्ड था। बता रहे थे लोग कि कैट लेवल का था, मतलब बहुत ही हार्ड था। तो कुछ लोग बता रहे थे चौदह क्वेश्चन, कोई पंद्रह क्वेश्चन, कोई बीस क्वेश्चन, लास्टली लास्टली तक हमारे पास जो लोग बताए हैं उसमें पच्चीस क्वेश्चन तक बना चुके हैं, ठीक है, यानी पच्चीस क्वेश्चन मैथमेटिक्स के बनाए हैं। तो इससे साबित होता है कि इसमें कटअप थोड़ा कम जाने वाला है और दोनों के अलग अलग कटअप भी जारी होंगे, ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा, ठीक है दोस्तों। तो इससे बीस नंबर, इससे भी बीस नंबर कम कर लीजिएगा, इससे भी बीस नंबर और इससे भी बीस नंबर कम करके, इसमें भी बीस नंबर कम करके आप एलडीसी का कटअप मान सकते हैं, ठीक है दोस्तों। ये था आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ, यानी ये माना हुआ कट ऑफ है, इससे थोड़ा कम या थोड़ा ज़्यादा जा सकता है। जैसे ही आपका रिजल्ट आएगा हम कट ऑफ के लिए rti करेंगे और आपको rti के माध्यम से दिखाएंगे कि देखिए आपका कट ऑफ कितना रहा है। एस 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 के एग्जाम में भी ऐसा ही हुआ था, हमने कट ऑफ आपको निकाल कर सब बताया हुआ था, ठीक है दोस्तों। अब चलिए बात करते हैं कुछ अन्य मुद्दों पर। देखिए दोस्तों, यदि आप हमसे बात करना चाहते हैं, किसी तरह की समस्या है, किसी समस्या पर आप बात कर सकते हैं, तो हमसे जो है कॉल फॉर मी ऐप पर आप ऑनलाइन फार्म सर्च करके आप लाल रंग का जो हमारा लोगो है ऑनलाइन फार्म का, वहां पर क्लिक करेंगे तो सीधे आपको कॉल करने के लिए ऑप्शन आएगा, वहां से आप कॉल करके हमसे बात कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और इसके अलावा दोस्तों इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। इसके अलावा आप हमारे जुड़ सकते हैं, आ, आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर भी देख सकते हैं at the rate online form one two से जुड़कर आप सभी प्रकार के एग्जाम का पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों, बिल्कुल मुफ्त में, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा बात करेंगे दोस्तों, अब बात करेंगे दोस्तों आपका रिजल्ट कब आएगा। तो देखिए दोस्तों रिजल्ट का जो है rpcau काफ़ी जल्दबाजी करता है। पिछला जो एस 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 का रिजल्ट था रिटेन के चौदह दिन बाद ही रिजल्ट दे दिया गया था, ठीक है दोस्तों, चौदह दिन लगा और रिटेन का रिजल्ट जारी कर दिया गया। लेकिन इस बार थोड़ा कोविड का पेंडेमिक है, ठीक है, कोविड नाइन्टीन चल रहा है, इस वजह से स्टाफ कम आ रहे हैं, काम कम हो रहे हैं, ठीक है। तो हो सकता है एक से दो महीने के अंदर आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। यानी सात अगस्त को एग्जाम हुआ है तो अगस्त के बाद सितंबर, अक्टूबर, यानी आठ अक्टूबर, यानी अक्टूबर के जो है फर्स्ट वीक में आपका रिजल्ट आने की संभावना हो जाएगी, या फिर नवंबर तक लास्ट लास्ट तक आपका पक्का पक्का रिजल्ट आ जाएगा, क्योंकि rpcau रिजल्ट देने में देर नहीं करता है। जो भी एग्जाम हुए हैं उनके रिजल्ट जल्दी से जल्दी आए हैं, भले ही एग्जाम होने में लेट हुआ है साल दो साल, लेकिन रिजल्ट के बाद जो है आगे का प्रोसेस बहुत तेज़ी से चलता है, ठीक है दोस्तों। तो आप लोगों का रिजल्ट भी आ जाएगा दो महीने के अंदर अंदर। इसके अलावा आपको किसी भी प्रकार की rpcau से समस्या है, किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम है, कोई समस्या है, आप सॉल्व करना चाहते हैं तो हमें कमेंट कर सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं और आप हमारे टेलीग्राम से जुड़कर वहां पर भी हमसे बात कर सकते हैं। चलो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में एक नई सोच के साथ। तब तक लगातार प्रिपरेशन करते रहिए और आप लोगों का आरपी, सॉरी, आरपीसी नहीं, ग्रुप डी का जो है एग्जाम जल्द ही होने वाला है और साथ में आप लोगों का जो एनटीपीसी का आप लोगों ने जो प्री का एग्जाम दिया है उसका जल्द ही आंसर की आने वाला है। तो आप लोगों का यदि ग्रुप डी का मॉक टेस्ट चाहिए तो हमें कमेंट कीजिएगा, उसका मॉक टेस्ट भी बनाने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में एक नई सोच के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।